COVID-19, यानि SARS-CoV-2, एक ऐसा वारस जिसने पूरी दुनिया को घुटनों पर ला दिया, एक ऐसा वारस जिसने पूरी दुनिया की एकोनोमिक को तबाह कर दिया, इसका ओरिजन कहां से हुआ? ये तो पूरी दुनिया जानती है, लेकिन आधिकारिक तोर पर WHO अब तक इसके तो हुआ कैसे? इससे पहले कि डबल अच्य खोजे, चीन ने इसकी खोज कर ली. चीन के साइंटिस्ट की ये टीम ने बता दिया है कि दर असल ये वारस कहां से आया? इसका ओरिजन कहां से हुआ? आप सोच रहोंगे भई बाद कहां हुआ हुआ हुआ? तब आपको बताओं चीन के मताबिक चीन की नही खोज के मताबिक जो COVID-19 यारी SARS-CoV-2 वाइरस का जो ओरिजन था वो इंडिया में. आप सोच रहोंगे कि क्या मजाद है? दरसल ये मजाद नहीं है. ये चीन के बड़े साइंटिस्ट की एक ऐसी ताजा होज है जिसको लेकर वो पूरी तरह से सी के तमाह देशों में साइंटिफिक इस्टिटूशन्स में ये रिपोर्ट भीजी जारी है और बाकाइदा इसको प्रूव करने की कोशिश जारी है. साफ है कि इससे पहले डबलो अच्चो की टीम चीन की तरफ उंगली उठाए, चीन ने भारत की तरफ उंगली कर दी है. अ अगर जाविद अक्तर या श्वर्गी ए मनमोहन देशाई इसको पढ़ ले तो वो मिरिकल स्टोरी लिखना छोड़ देए. ऐसे स्क्रिप्ट तो शायद वोलिवोड में या फिर चीन की फिल्मों में ही लिखी गई. बॉलिवोड इसके सामने कुछ नहीं है. आब इस कहानी इस्टिटूट्स में फेजी जारी है प्रूव करने के लिए. वहाँ के सैनिमा सेमिनार्स में पहच जारी है कि दरसल अब कोविड वाइरस के ओरिजन की कहानी उसके खोज की जा चुकी है और उसका तर्क ये. मैं अब उक्ताता हूँ कि बाइस पंदों कि इस रिपोर्ट म जो कि शंक हाई का एक बड़ी उनियोसिटी है उसके प्रफेसर है लिविंग शेंड उसके सैंटिस्ट दूसरे सैंटिस्ट हैं फूनान ही जो कि फूडाल उनिवस्टी के स्कूल ऑफ लाइर सांसेस के सांटिस्ट है और तीसरे सैंटिस्ट है उनिवसिटी ऑफ टेकसस के इ उन्होंने genome sequence यह जो SARS-CoV-2 का वाइरस है इसके genome sequence की study की है इसके sequence को उन्होंने लगभर लगभर 4000 से चारहजार से जानदा viruses की study की है जिसके sequence को निकाला है उस sequence में उन्होंने phylogenetic roots की पहचान की है इस हर एक virus के phylogenetic roots की पहचान की है उसको analyze किया है और फूर इसको evolutionary process को उन्होंने देखा है कि दरसल यह virus कैसे evolution कैसे हुआ और वो कहां से हुआ इसको analyze किया है इस evolutionary process को analyze करने के बाद जो report तयार हुई है उसमें इस report में जो सबसे पहला conclusion है वो यह है कि दरसल Wuhan में यह virus पैदा नहीं हुआ वोहान में तो जो वाइरस पैदा हुआ था वो least mutant था यानि कम से कम सक्रिय था उसकी सक्रिय था सबसे कम थी और उसको जो evolution था वो सबसे कमजोड था यानि इस से थाबित होता है कि वोहान में तक कम सक्रिय वाइरस पैदा नहीं हो वोहान से पहले जहां इस वाइरस के पैदा होनी की संभावना है उसमें चार सब कॉंटिनेंट है जो देश उनने बताया है इस report में उसमें USA, इंडिया, बांगलादेश, औस्रेलिया, इटली ग्रीस, रश्या, जैसे देशा, सौधी अरबिया, इस report का कहना है कि पूरी संभावना है कि वोहान से पहले इन देशों में ये COVID-19 वाइरस मुझूद था, यानि वोहान जो पहुचा, वो सबसे बाद में पहुचा, हलाकि SARS का जो वाइरस था, वो पहले से मुझूद था, लेकिन undetected था, उसकी detection नहीं होती, वोहान में बस इतना हुआ कि ये वाइरस डिटक्ट कर लिया गया, ये conclusion है इस report का, लेकिन इसमें आगे और जीरो इन किया है उनने इस report में, उसमें कहा कि दरसल जो सबसे ज्यादा संभावना है, वो ये है कि ये वाइरस पैदा हुआ है भारत में, और पैदा कब हुआ, जुलाई अगस 2019 में, ये वाइरस जो मोजुदा सिर्टी में, जुसने पूरी दुनिया को घुटनों पर ला दिया है, दरसल वो जुलाई अगस के महिने में, भारत में पैदा हुआ, कैसे, दरसल इस report के मताबिक, मई जून 2019, साल 2019 के मई औ जून महिने में, इंडिया और पाकिस्तान के सेंट्रल और नॉर्टन पार्ट में, लोंगेस्ट हीट वेव रिकॉर्ड की गई, इसके लिए उन्होंने एक विकी, वीडिया का एक सोर्स भी कोट किया है, उसके मताबिक, जो हीट वेव थी, उससे कही ने कही वोटर क्राइस पैदा हुआ, इस पूरे रिजन में, सेंट्रल इंडिया में, और नॉर्टन इंडिया में, पाकिस्तान गे इंडिया में, यहां पर हीट वेव की वज़ए से, वोटर क्राइस शुरू हुआ, जिसके वज़ए से, जो वाइल्ड अनिमल्स थे, यानि जो ज़नली जानवर है उन में कहीं ने कहीं इस वोटर क्राइसिस के वज़ए से, उनको पानी की कमी जहली पड़ी, जिसकी वज़ए से, वाइल्ड अनिमल्स में आपस ने हिंसक जड़पे हुई, जी हां, इन हिंसक जड़पे, इसको उन्होंने डेडली फाइट्स करार दिया है, उसने कहा है कि जो वाइड अनिमल्स हैं, उनमें जो डेडली फाइट्स हुँ, वो बंदरों के बीच हुई, और यही मोमोका है, जो कि जिससे कहीं ने कहीं, हुमन कोंटक्ट आया, उन अनिमल्स से, हुमन के बीच में जो कॉंटक्ट है, उसकी संभावना प्रबल हुई, जिससे, उन जान स्क्रिप्ट पढ़ रहे हैं, स्क्रिप्ट सुन रहे हैं, क्या जबरदस स्क्रिप्ट लिए, मतलब पहले, हीट वेव की वजए से, वोटर क्राइसिस पैदा हुआ, वोटर क्राइसिस की वजए से, जो जंगली जानवार थे, उसमें आपस में जगडा सुरूर हुआ, आप चायना के top scientists Osman कि उनका कहना ए की यही वजय है कि जो heat wave में आप जो तर्ख हमने देखा हमने देखा कि जो SARS है यह भैंकर गरियूं में थे तेजी से ठैला यही इसका तर्ख है कि जो यह पैदा भी heat wave की वजाई से हुआ था इसलिए ये गर्मियों में भी इसलिए फैला क्यूंकि ये heat wave में पैदा हुआ था जिस condition में पैदा हुआ इसलिए ये तर्क भी कहीड़े उतरता है कि हीट वेव में यह हमने देखा कि तेमाम देशों में यह गर्मीयों में यह वाईरस के पहला से हैं हालग कि जो पिछले आंखरे पताते हैं कि SARS, SARS of MERS के गर्मीयों में कहीं कमजोर पड़ जाया करते थे काफी स्नोडाउन उनकी म्यूटेंसी हो जाया करती थी लेकिन इसमें ऐसा नहीं हुआ क्योंकि ये इंडिया में हीट्वेव में पैदा हुआ था सब कुछ उन्होंने ऐसा रखा है कि अगर आप एकतकपूर के सीरियल देखते होंगे तो आप भी माथा पीट लेगे कुछ इसी तरह का उन्होंने स्कृट्प लिखी है और चीन इसको लेकर सीरियस इसको लेकर बाकाइदा तर्क भी तर्क किया जा रहा है साइंटिस साइंट और आप हैरान मत होना है कि आने वाले दिनों में अगर आप दा हिंदू, दा वायर और इंडियन एक्सप्रेश जैसे इसको सावित करता हो भी देखें दरसल रिपोर्ट तयार की जा चुकी है अब इस प्रोपगेंडा को दुनिया में फैलाने की मशिनरी चालू हो चुकी ह यह है चीन का प्लान लेकिन दुनिया उतनी भी बेवबूफ नहीं है जितनी चीन समझने की कोशिश करता है डेली मेल ने दुनिया के टॉप बड़े सांटिस्ट से इसकी इस रिपोर्ट का हवाला देकर पुछताज की है उन्हों कहा कि भाई आगी चीन ये कह रहा है इसमे इसके अलावा और भी कई सांटिस्ट हैं जिन्होंने इसको पूरी तरह से जूटा और पकवास करा दिया लेकिन दोस्तों चीन को इस रिपोर्ट पर विश्वास हो नहीं चीन को अपनी प्रपगेंडा मशिंट्री पर विश्वास जरूर है और वो इसको फैलाने की लगाते हैं आप जल्द ही इस तरह की रिपोर्ट अपने आज पास के अख़वारों में देखेंगे जरूर लेकिन चीन से यह अकेली ख़पर नहीं है जो की एकदम चौकाने वाली है दिल्चस्प है और बेहत खौपनाक भी है चीन के नोर्दन चाइना के सांक्षी होता है इसमें है तलफिश में कॉवट पॉजिटिव लखण पाएगाई यानि है तलफिश만 को च्कॉवर्ट पॉछिटिव पॉजिटिव पाएगी बंद कर दिया है, यह इंपोर्ट कहा से की गई थी है, बीजिंग के पास एक पूट सिटी है, त्यांजिन, वहां से यह बचलिया जो इंपोर्ट की गई थी, फिराज चीन ने इनका पंद कर दिया, यानि साफ है कि दुनिया को अब और भी सचेत रहने की जरुवत है, चीन मे कि अचेत रहने की दुनिया कि रहने की दोयों कि डाद की धन्या है, यानिस बचलिया जो कि दिलाग्ट कैज जाए यांजिंग जोुवत है, सुवार्य जो थीॉजब।